इस वीडियो में हम डिराइव करने वाले हैं relationship between KP and KC. KP KC क्या होते हैं? equilibrium कांस्टेंट होते हैं, equilibrium कांस्टेंट, ठीक है। हम गैस के लिए यूज़ करते हैं kp और जो लिक्विड रिएक्टेंट होते हैं तो हम यूज़ करते हैं kc, ठीक है। तो ये दोनों क्या हो गए? equilibrium कांस्टेंट हो गए। इनके बीच हमें रिलेशन डिराइव करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि एक केमिकल रिएक्शन है जहाँ पर दो रिएक्टेंट है ए और बी, ये आपस में रिएक्शन करके बना रहे हैं हमारे यहाँ पर सी और डी, और क्योंकि एक रिवर्सिबल रिएक्शन है तो सी और डी वापस से रिएक्ट करके बना रहे हैं ए और बी। ये पहला वाला फॉरवर्ड स्टेप हो गया, ये दूसरा वाला बैकवर्ड स्टेप। तो ये फॉरवर्ड स्टेप था और ये पीछे रिएक्शन आ रही है, बैकवर्ड स्टेप था। मान लेते हैं रिएक्शन में ए के ए मोल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बी के बी मोल, सी के सी मोल और डी के डी मोल पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो इसके लिए के सी का एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा? सिंपल हमें पता है कि के सी क्या होता है, kp और kc दोनों क्या होता है। kc क्या होता है? kc मतलब होता है प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोडक्ट क्या है? सी और डी ए, तो यहाँ पर आ जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ सी। ये ब्रैकेट का मतलब होता है कंसंट्रेशन, ब्रैकेट किसको दिखाता है? कॉन्सेंट्रेशन को दिखाता है यहाँ पर। तो ब्रैकेट क्या शो करता है हमें यहाँ पर? कॉन्सेंट्रेशन को। तो ब्रैकेट ऑफ सी मतलब concentration of C into concentration of D upon concentration of A into concentration of B. तो ये हो गया प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। तो ऐसे लिखते हैं हम kp, kc सॉरी। अब जो भी यहाँ पर आगे लिखा हुआ है ना ये नंबर ऑफ मोल, ये पावर में आ जाएगा। तो ए के सी के सी मोल है, डी के डी मोल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ए के ए मोल और बी के यहाँ पर बी मोल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया के सी का एक्सप्रेशन। इसी रिएक्शन के लिए kp क्या हो जाएगा? अगर मैं kp लिखना चाहूँ तो kp क्या होता है, देखो सिंपल है, kp में देखो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर सी की जगह पे पी आ गया, तो मतलब हम कंसंट्रेशन की जगह पे अब प्रेशर यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पर दिख रहा है ना kc में यहाँ पर सी है और kp में पी है, तो कंसंट्रेशन की जगह प्रेशर यूज़ करेंगे। तो इस टर्म में कंसंट्रेशन क्या दिखा रहा है, जो ये डब्बा है, बॉक्स है, ब्रैकेट, वो दिखा रहा है कंसंट्रेशन, उसकी जगह पे प्रेशर आ जाएगा। जैसे यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ सी है तो आप प्रेशर ऑफ सी लिखेंगे, अगर kp में लिखना है कंसंट्रेशन ऑफ डी तो प्रेशर ऑफ डी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी की कंसंट्रेशन, तो यहाँ पर हो जाएगा सी का प्रेशर, यहाँ पर हो जाएगा pressure of C into pressure of D, ठीक है। कंसंट्रेशन की जगह प्रेशर आ गया। तो गैस की क्योंकि जो कंसंट्रेशन होती है वही उसकी प्रेशर भी होती है, कंसंट्रेशन ही प्रेशर होता है गैस के केस में।
उसके बाद नीचे यहाँ पर ए की कंसनट्रेशन तो आ गया ए का प्रेशर इंटू बी की कंसनट्रेशन तो आ गया बी का प्रेशर। अब जो पावर में यहाँ पर सी डी वो लिख देंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर पावर सी है, यहाँ पर पावर आ जाएगा डी, यहाँ पर पावर आ जाएगा ए और यहाँ पर पावर आ जाएगा यहाँ पर बी। तो बहुत ही सिंपल है यहाँ पर। अगर हमें यहाँ पर के सी के एक्सप्रेशन से kp लिखना है तो क्या करेंगे, बस कंसंट्रेशन की जगह प्रेशर लिख देंगे। जैसे यहाँ पर ये ब्रैकेट था जो ये कंसंट्रेशन शो कर रहा था, यहाँ पर प्रेशर आ गया। इतना ही सिंपल है यहाँ पर। उसके बाद हमें रिलेशन डिराइव करना है इसमें, तो हमें पता है फ्रॉम आइडियल गैस इक्वेशन क्या होता है, P V is equal to N R T होता है, P V is equal to N R T, ठीक है। तो उस वी को लेके जाएंगे दूसरी तरफ तो जाएगा P is equal to N upon V into R into T. अब जो यहाँ पर ये एन अपॉन वी है, एन अपॉन वी क्या होता है, number of mole upon volume. इसका मतलब क्या होता है, कॉन्सेंट्रेशन, मोलैरिटी होता है, मोलैरिटी मतलब कॉन्सेंट्रेशन। तो यहाँ पर आ जाएगा P is equal to C into R T, ठीक है। इसी वजह से देखो आर टी तो कांस्टेंट हो गया, इसी वजह से प्रेशर जो होता है गैस के लिए वही क्या होती है, उनकी कंसंट्रेशन भी होती है। खैर यहाँ पर क्या हो जाएगा फिर देखो ये हो गया P is equal to C R T. अब यहाँ से P is equal to C R T हो गया, सी मतलब कंसंट्रेशन, आर मतलब गैस कांस्टेंट, टी मतलब टेम्परेचर। तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा, अगर मैं यहाँ पर P A P B P C निकालना चाहूँ तो P A is equal to क्या हो जाएगा, पी ए इज इक्वल टू हो जाएगा सी ए मतलब concentration of A into R T. वैसे अगर मैं पी बी लिखना चाहूँ, ठीक है, पी बी, तो P B is equal to क्या हो जाएगा यहाँ पर, concentration of B into R T. ऐसे मैं यहाँ पर पी सी और पी डी के लिए भी लिख सकता हूँ। यहाँ पर P C is equal to क्या हो जाएगा, concentration of C into R T, और P D is equal to क्या हो जाएगा यहाँ पर, concentration of D into R T, ठीक है। अब इसे मान लेते हैं हम यहाँ पर आ, इन सबको इक्वेशन नंबर वन। तो इक्वेशन वन से क्या करते हैं, जो यहाँ पर एक kp का आपको एक्सप्रेशन दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है, ये kp का एक्सप्रेशन, इसमें क्या करते हैं, वैल्यू पुट कर देते हैं सारी। एक काम करते हैं, इसको मैं यहाँ पर रब कर देता हूँ, इसको मान लेते हैं, ठीक है, इसको मान लेते हैं यहाँ पर हमारा इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन फर्स्ट में क्या करते हैं, जो यहाँ पर ये है हम पे P A P B, P A P C P B P D, इनकी वैल्यू पुट करते हैं इक्वेशन फर्स्ट में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, तो यहाँ पर हो जाएगा on putting value of P A P A comma P B comma P C and P D in equation first, in equation first, equation first में P A, P B, P C और पी डी की वैल्यू पुट करने पे, ठीक है। तो यहाँ पर वैल्यू पुट करके देखते हैं क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर फर्स्ट में देखो पी सी है, यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है, आपको दिख रहा होगा ये, आई होप को दिख रहा होगा यहाँ पर, ये ये रहा है आपको पी सी, ठीक है, ये रहा पी डी, इन सब की वैल्यू पुट करते हैं ऊपर इक्वेशन में। तो यहाँ पर हमारा क्या बनेगा, तो यहाँ पर हो जाएगा K P is equal to P C की जगह पे क्या आ गया यहाँ पर, C C concentration of C मतलब इंटू आर टी, इसकी पावर सी, ऊपर पावर तो है ही, ये पी सी के ऊपर यहाँ पर ही पावर भी है ना यहाँ पर सी, तो होल पावर आ गई यहाँ पर ये, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पी डी क्या है, पी डी है यहाँ पर कंसनट्रेशन ऑफ डी, डी थोड़ा यहाँ पर क्या बनाते हैं, concentration of D into R T की पावर यहाँ पर क्या हो जाएगा डी, अपॉन यहाँ पर क्या है पी ए पी बी, तो पी ए की जगह हो जाएगा concentration of A into R T की पावर ए, और पी बी मतलब concentration of B into R T की पावर यहाँ पर आ जाएगा बी। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसके बाद अब सिंपल है यहाँ पर बहुत ही, के पी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा, तो यहाँ पर देखो क्या ये आर टी है, इसकी पावर सी, देखो सी की पावर सी और आर टी की पावर सी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ सी की इसकी पावर कितनी हो जाएगी यहाँ पर देखो सी इंटू, मैंने यहाँ पर आर टी और कंसंट्रेशन वाले टर्म्स को अलग कर दिया, वैसे C D into R T की पावर डी है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ डी की पावर डी और आर टी की पावर डी, आर टी की पावर कितनी हो गई यहाँ पर डी अपॉन यहाँ पर क्या हो जाएगा, मैं कंसंट्रेशन और आर टी वाले टर्म्स को अलग कर रहा हूँ, ठीक है, क्या कर रहा हूँ, कंसंट्रेशन और आर टी वाले टर्म्स को क्या कर रहा हूँ, अलग कर रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उसके बाद देखो सी ए की power A into R T की पावर ए, और यहाँ पर क्या जाएगा सी बी की power B into R T की पावर कितने हो गई यहाँ पर बी, ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा के पी इज इक्वल टू, अब हमें करना क्या है कंसंट्रेशन वाले टर्म्स को, जैसे कि देखो यहाँ पर क्या हो गया कंसंट्रेशन वाले टर्म्स, ये कंसंट्रेशन, ठीक है, इनको एक किनारे कर रहे हैं, और उसके बाद जो भी यहाँ पर आर टी वाले टर्म्स है, ये R T R T R T R T, इनको एक साइड करके लिख रहे हैं, ठीक है। तो उसके बाद देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा नेक्स्ट स्टेप में, तो यहाँ पर हो जाएगा सी सी ठीक है, यहाँ पर की पावर सी इंटू यहाँ पर सी डी मतलब कंसनट्रेशन ऑफ डी की पावर डी, और यहाँ पर जगह देखो आर टी था, आर टी की पावर यहाँ पर क्या था सी, यहाँ पर डी, आर टी से आर टी मल्टीप्लाई होगा, मल्टीप्लाई होगा तो पावर उठ जाएगी, तो आर टी की पावर यहाँ पर हो गया सी प्लस यहाँ पर डी अपॉन यहाँ पर क्या हो गया, ठीक है, अपॉन यहाँ पर क्या है सी ए की पावर कितना जाएगा ए, और यहाँ पर सी बी की पावर कितना जाएगा यहाँ पर बी, इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं सॉरी, और यहाँ पर इस सी बी की पावर कितनी हो जाएगी बी, और यहाँ पर हो जाएगा आर टी की power A plus B, A plus B. अब यहाँ पर देखो सी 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 बी क्या है, ये कंसंट्रेशन है इनकी, तो हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि क्या हो जाएगा यहाँ पर सी सी मतलब कंसंट्रेशन ऑफ सी, कंसंट्रेशन मतलब ब्रैकेट ऐसा, और डी सी डी मतलब कंसंट्रेशन ऑफ डी, ठीक है, सी मतलब कंसंट्रेशन, और यहाँ पर क्या है सी ए मतलब कंसंट्रेशन ऑफ ए, और सी बी मतलब कंसंट्रेशन ऑफ बी, सी मतलब कंसंट्रेशन। और यहाँ पर क्या हो रहा है, ये यहाँ पर ये आर टी की पावर यहाँ पर था सी प्लस डी, ठीक है, और ये देखो नीचे भी एक आर टी है ना, ये नीचे वाला आर टी ऊपर चला गया तो पावर क्या हो जाएगी उसकी वहाँ पर माइनस में, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ये माइनस ए प्लस बी। जब मल्टीप्लाई होते हैं तो पावर जुड़ती है, जब डिवाइड होते हैं तो पावर घट जाती है, ठीक है, माइनस आ गया इसलिए यहाँ पर ये ऐसे। अब आपको साफ साफ दिख रहा होगा यहाँ पर ये क्या है, concentration of product upon concentration of reactant. देखो C D upon A B क्या होता है, ये देखो यहाँ पर ये, ये के सी का एक्सप्रेशन है, के सी का एक्सप्रेशन, ठीक है, C D upon A B. देखो ये क्या पूरा के सी वाला टर्म आ गया। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, यहाँ पर इसको आप इक्वेशन वन टू कुछ भी मान सकते हैं, यहाँ पर इसको, इसको इक्वेशन टू वन जो भी अपने हिसाब से इसको लिख लेना है, यहाँ पर इक्वेशन टू ऐसा लिख लेना है यहाँ पर इक्वेशन टू। तो फिर लिख लेंगे हम फ्रॉम इक्वेशन, सॉरी हाँ, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे फ्रॉम इक्वेशन टू, यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा के पी is equal to, इसको मैं थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ, तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा K P is equal to K C into R T की पावर, यहाँ पर देखोगे सी डी और ए बी क्या थे, C D A B, small C D A B number of mole थे यहाँ पर, ठीक है, रिएक्शन के नंबर ऑफ मोल थे, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर ये ए, ये नंबर ऑफ मोल थे। सी डी क्या था यहाँ पर हम पे, सी डी था प्रोडक्ट के नंबर ऑफ मोल, क्या थे प्रोडक्ट के number of mole minus A B क्या था हम पे यहाँ पर स्मॉल स्मॉल बी, ये थे रिएक्टेंट के नंबर ऑफ मोल। तो प्रोडक्ट के number of mole minus reactant के नंबर ऑफ मोल, ये क्या है, ये आ रहा है change in number of mole, number of moles में कितना चेंज आ रहा है, डेल एन के इक्वल है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, देखो यहाँ पर फाइनली यहाँ पर हम लिख देंगे इसकी पावर डेल एन। तो यहाँ पर आगे K P is equal to K C into R T की पावर डेल एन। तो मैं करना कुछ नहीं, देखो बहुत सिंपल सी चीज़ है, मैं करना क्या है, हमें एक ये रिएक्शन दी है, ये रिएक्शन दे रखी है यहाँ पर A plus B equal to C plus D, इसके लिए के सी लिखना है और kp लिखना है। उसके बाद करना क्या है, kp kc लिखने के बाद हमें पता है यहाँ पर देखो पी इज इक्वल टू क्या होता है, सी आर टी होता है। तो P A is equal to C R T, P C is equal to C R T, P B is equal to C B R T, P D is equal to C D R T. और P A, P B, P C, P D की वैल्यू क्या करनी है, ये इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देनी है। इसमें इसमें फुस कर इसमें पुट करके क्या करनी है, उसके बाद फिर देखो कंसंट्रेशन वाले टर्म एक साइड, आर टी वाले टर्म एक साइड कर देने। उसके बाद देखो यहाँ पर क्या है, सी सी मतलब concentration of C, C D मतलब concentration of D, C A मतलब कंसंट्रेशन ऑफ ए और सी बी मतलब कंसंट्रेशन ऑफ बी। ये हो गया के सी और ये है तुम्हारा डेल एन। तो के पी इज इक्वल टू क्या आ गया, K C into R T की पावर डेल एन। तो ऐसे करके हम इसको डिराइव कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल सी derivation है।